रोजाना ग्यान वर्दक चीजों को जानने के लिए आप हमार चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जै मातादी दोस्तों सावन शिवरातरी का हिंदु धरम में विशेश महत्व है वैसे तो हर महिने कृष्ण पक्ष की चतुरदशी को शिवरातरी आती है लेकिन सावन महिने में आने वाली शिवरातरी को विशेश फल दाई माना जाता है मान्यता है कि फागोन महिने में पढ़ने वाली महा शिवरातरी की तरह ही सावन शिवरात्री में भी अक्षे पुन्य मिलता है हिंदू मान्यताव के अनुसार आधी देव भगवान शिव शंकर का दिन सोमवार है और सावन उनकी पूजा का सर्वश्रिष्ट महिना है दोस्तों देवों के देव महादेव को प्रसन करने के लिए सावन का महिना सबसे ज्यादा शुब माना जाता है और कहा जाता है कि जो भी भगत सच्चे दिल से भगवान महादेव की अरादना करता है उसकी उपर महादेव बहुत ही जल्दी प्रसन हो जाती है और उसकी सभी मनो कामना पूरी होती है सोमवार के दिन महादेव के मंदर में भारी मात्रा में उनके भक्त जन शिव जी की पूजा रादना करती है और भगवान शिव जी भी अपने भक्तों की सभी इच्छा पूरी करती है शिव के भक्तों को नहीं मृत्यू का भय रहता है ना रोग का और ना शोक का शिव तत्व उनके मन को भक्ती और शक्ती का सामर्त देता है शिव तत्व का ध्यान महामरित्ति उन्जय मंत्र के जरिये किया जाता है शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि भगवान शिव की कृपा जिस भी व्यक्ती पर हो जाती है उसकी किस्मत रातो रात चमक जाती है और उसके जीवन के सभी कश्ट समस्या दूर हो जाती है इस बार सावन मास की महाशिवरातरी पर भगवान शिव की कृपा कुछ राशियों पर होने वाली है तो आईए जानते हैं यह राशियां कौन सी है आप से अन्रोध है कि आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें इसके साथ ही वीडियो को अभी से लाइक जरूर कर दें तो चलिए शुरू करती है दोस्तों जैसा कि हम सभी जानती हैं कि दुनिया भर में अलग-अलग राशी के लोग रहती हैं ऐसे में आज हम आपको न भागिशाली राश्यों के बारे में बताने जा रही हैं इनको आज राज से आने वाले कुछ महिनों तक महादेव की कृपा मिलने वाली है इन राशी के लोगों का जीवन आने वाले वक्त में बहुत ही परिवर्तित हो सकता है इनका मन पूर्ण हे अपार सफलता मिलने वाली है इस राशी के लोगों का कार्य पूर्ण सफलता की ओर बढ़ रहा है और आत्म विश्वास में बढ़ोत्री होने वाली है इन राशी वालों के लिए आने वाला वक्त एक बड़ी खुश खबरी के साथ जीवन में बदलाव भी लेकर आ सकता है इसी के साथ इस राशी के लोगों के लिए आने वाला महिना बहुत अच्छा होने वाला है जी हाँ, इंदराशी के लोग दूसरों की जरुवतों का विशेश ध्यान रख सकती हैं और अपनी जीवन में हमेशा ही ये लोग सकरात्मक बने रहेंगे इन राशी के लोग भगवान भूले नात की पूर्ण कृपा ने ओपर रखती हैं और भगवान इन राशी के लोगों से अत्यादिक प्रसंद रहती है आप सभी को बता देए कि इन राशीयों के लोगों को आने वाले वक्त में कर्मों के हिसाब से जल्द ही शुब भल इस राशी वाले लोगों को जीवन साथी की ओर से पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और इनका मन प्रसन बना रहेगा। हम बात कर रही हैं वह हैं वरिशब राशी, मिथुन राशी, कन्या राशी, सिंग राशी, वरिश्चक राशी, तुला राशी, मेश राशी और कुम्ब राशी। चैनल को ऐसी ही वीडियोज और देखने के लिए सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ओन कर दें। धन्यवाद आपका दिन शुब रहे।